हेलो फ्रेंड, मैं आनंद राज आप सबों के बीच। देखिए आज हम आपको जो Aryabhatt जो नॉलेज यूनिवर्सिटी है, जिसे हम लोग शॉर्टकट में A.K.U बोलते हैं, उसका जो B.Ed.1st year का है 2020 में जो एग्ज़ाम देंगे उनके लिए एकदम V.V.i question लेके आए हैं, जो एग्जाम में आपको आएगा, मतलब एग्जाम में वो क्वेश्चन आएगा। तो आइए हम देखिए, लिखा हुआ है V.V.i question B.Ed.1st year 2021 Aryabhatt knowledge university course 1, यानी Course-1 के लेकर आए हैं, यानी Childhood and Growing up आपका Course-1 का नाम है, सी सी वन का। उसका देखिए V.V.i question आपको बताते हैं। देखिए आपको एग्जाम पैटर्न के बारे में बताते हैं कि कैसा क्वेश्चन पूछता है, थोड़ा अभी हिंट दे देते हैं। देखिए आपका पेपर 1 में आपका 9 क्वेश्चन आएगा, जिसमें एक, एक नंबर क्वेश्चन का जवाब देना अनिवार्य है। अनिवार्य करने का मतलब एकदम जरूरी है, आप रो के दीजिए या गा के दीजिए, लेकिन जवाब दीजिए, छोड़ना इसको नहीं है, समझे, नहीं तो नंबर आपका कट जाएगा। उधर बचा आपका 8 क्वेश्चन, 8 में से 4 का देना है, वो 16-16 नंबर का रहेगा। और ये आपका एक नंबर जो क्वेश्चन है उसमें आपका 12 क्वेश्चन रहेगा, जो आपका उसमें से आपका 8 का जवाब देना है, जो आपका 2-2 नंबर का रहेगा। तो आइए हम स्टार्ट। आप जानते होंगे कि पेपर 1 जो होता है 80 मार्क का आपका थ्योरी होगा, 20 नंबर का प्रैक्टिकल होगा, तो सोलह पच्चीस अस्सी यानी 5 क्वेश्चन का जवाब देना है, जिसमें एक नंबर क्वेश्चन का जवाब अनिवार्य रूप से देना है। तो आइए हम क्वेश्चन देखते हैं कैसा पूछता है। देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर एक नंबर में लिखा है अनिवार्य, इसका, इसका आंसर आपको कैसा हूँ देना है, समझे, छोड़ना नहीं है इसको। एग्जाम में एक नंबर क्वेश्चन का आप निर्देश पढ़ लीजिएगा, निर्देश लिखा एग्जाम में जाइएगा तो निर्देश पढ़िएगा, इंस्ट्रक्शन पढ़िएगा, तो वहाँ लिखा रहता है कि एक नंबर का जवाब देना एकदम जरूरी है, समझे। तो वही लिखा हुआ है कि आंसर यानी 8 क्वेश्चन, मतलब आपका 12 क्वेश्चन रहेगा, 12 में लिखा रहेगा, 12 में से इस कितना का जवाब देना है, 8 का देना है, तो मतलब कि नहीं 8 प्रश्नों का उत्तर दे। और यदि यहाँ पर लिखा हुआ है आपका एक क्वेश्चन कितना नंबर का रहेगा, 2 नंबर का रहेगा, 8 क्वेश्चन रहेगा तो आपका 16 नंबर हो जाएगा। तो देखिए इसे एक और चीज़ बताते हैं आपको। देखिए क्वेश्चन आपको 4 टॉपिक से पूछता है, समझिए, क्योंकि आप जानते होंगे कि आपके देखिए जितना भी यूनिवर्सिटी उसमें 5 यूनिट पढ़ना है, लेकिन जो Aryabhatt नॉलेज यूनिवर्सिटी उसमें पेपर 1 में 4 ही यूनिट पढ़ना है। पेपर 1 में 4 यूनिट पढ़ना है, जिसमें यूनिट 1 में आपका बाल्यावस्था के बारे में पढ़ना है, जिसमें एरिक्सन, कोहलबर्ग और पियाजे के थ्योरी मिल जाएगा बाल्यावस्था से। दूसरा का यूनिट में आपका पढ़ना है किशोरावस्था के बारे में, किशोरावस्था क्या है ये। यूनिट 3 में आपका पढ़ना है आपका समाजीकरण क्या है, समाजीकरण के बारे में। फिर उसके बाद आपका चौथा यूनिट में पढ़ना है आपका व्यक्तिगत विभिन्नता, और फिर उसके बाद आपका पढ़ना है बुद्धि से रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा। और फिर उसके बाद आपको क्या बोलते हैं कि मतलब अधिगम आवश्यकता, मतलब कैसे मतलब, अ, लर्निंग डिसेबिलिटी होता है, तो ये सब के बारे में पढ़ना है। तो उसी से रिलेटेड इसमें आपका 12 क्वेश्चन रहेगा, जिसमें से आपको 8 का जवाब देना है। तो देखिए पहला इसमें हम क्वेश्चन दिए हुए हैं कि किशोरावस्था के मुख्य विशेषताओं का वर्णन करिए, मतलब जो 3-4 विशेषता है उसको आप 2 नंबर के हैं तो आप मतलब 3-4 विशेषता लिख सकते हैं। तो वही कि पहला क्वेश्चन आपका क्या है कि किशोरावस्था की मुख्य विशेषताओं का वर्णन करें, समझे। इंग्लिश में भी लिखा हुआ है कि describe the chief characteristic of the adolescence.
देखिए एक और चीज़ है कि हम एक और चीज़ करते हैं कि जितना भी आपका 2016 से लेकर 2020 तक जितना भी मतलब ये मतलब क्वेश्चन है जो दो नंबर वाला पूछा हुआ है उसका आंसर हम अगले का वीडियो में आपको प्रोवाइड करा देंगे। तो देखिए कितना आपका क्वेश्चन हो जाएगा, 16 से लेकर 20 तक यानी पाँच साल में आपका कितना हो जाएगा, 60 क्वेश्चन होगा। सॉरी हाँ, पाँच साल में बारह पच्चीस साठ क्वेश्चन है, बारह को पूछता है तो साठ क्वेश्चन हो जाएगा। तो वो साठ क्वेश्चन प्रोवाइड करा देंगे, जिससे आपको क्या होगा कि वो चीज़ पढ़ लेगा तो वही में से आपको आएगा, समझे। लेकिन वही मतलब उसमें से हम सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन छांटे हैं जो आपको इक्कीस में आ सकता है। दूसरा क्वेश्चन इसमें दिए हुए हैं कि विकास की किस अवस्था को संघर्ष तथा तनाव की अवस्था कहा जाता है। मतलब कह रहा है विकास की मतलब जो कौन सा अवस्था है, मतलब शैशवावस्था है कि बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है, जिसे क्या कहते हैं, संघर्ष तथा तनाव की अवस्था कहते हैं, समझे। तो आपका आंसर इसका हम जानते होंगे कि किस अवस्था में संघर्ष तथा तनाव रहता है। तो बी नंबर क्वेश्चन है, इंग्लिश में भी लिखा है कि which stage of development is called stage of the stage and strain, मतलब संघर्ष तथा तनाव की अवस्था। तो किशोरावस्था कहते हैं, जानते हैं आप भी है। सी नंबर है कि बाल्यावस्था किसे कहते हैं, तो जो छः से बारह साल की अवस्था होती है बाल्यावस्था कहते हैं, ऐसे डिफिनीशन लिख सकते हैं, समझे। फिर आपका है क्वेश्चन डी नंबर दिए हैं कि एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास सिद्धांत की तीसरी तथा चौथी अवस्था को लिखो। देखिए आप जानते हैं कि एरिक्सन ने आठ अवस्था बताया हुआ था। तो देखिए एक और चीज़ है कि आपको जितना भी वी वी आई क्वेश्चन होगा, जितना हम दे रहे हैं, तो आपको जो आप सोलह नंबर वाला क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा ना, उसी में से आता है आपका दो नंबर वाला क्वेश्चन। तो इसका आप जितना भी हम वीडियो आप चल चले जाइएगा मेरे प्ले लिस्ट में, प्ले लिस्ट में जाइएगा, वहाँ Childhood and Growing up का आप प्ले लिस्ट खोलिएगा, वहाँ पर आपको एरिक्सन, पियाजे, कोहलबर्ग सबका वीडियो मिल जाएगा। मतलब जितना भी आपका व्यक्तिगत सब वीडियो मिल जाएगा, वो देख लीजिएगा ना, तो आपका दो नंबर वाला क्वेश्चन एक भी नहीं छूटेगा, समझे। तो एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास सिद्धांत की तीसरी तथा चौथी अवस्था के नाम लिखे, समझे। दो हज़ार सोलह में पूछा था पहली और दूसरी अवस्था के नाम लिखे, तो समझे। तो आप सोलह नंबर वाला पढ़िएगा तो ये आपका हो जाएगा। तो इंग्लिश में लिखा है कि write name of the third and fourth stage of Erikson psychosocial theory. फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि कोहलबर्ग, कोहलबर्ग द्वारा प्रतिपादित नैतिक विकास सिद्धांत के परंपरागत स्तर के दो उपसमूह के नाम बताए। आप जानते हैं कोहलबर्ग ने तीन स्तर बताए थे, मतलब तीन आपका स्तर दिए थे और उसमें से सब स्तर में दो दो क्या दिए थे कि अवस्था दिए थे, दो उपसमूह दिए थे, समझे। तो वही कह रहा है कि परंपरागत मतलब कन्वेंशनल स्टेज में कौन कौन दिए होते, समझे। तो ये आप जाके वीडियो देखिएगा, वहाँ प्लेलिस्ट में आपका सबका आंसर मिल जाएगा और हम जितना भी आपका साठ क्वेश्चन है सबका आंसर हम आपको प्रोवाइड करा देंगे। फिर आपका अगला है कि जीववाद तथा आत्मकेंद्रितता पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की किस अवस्था की महत्वपूर्ण विशेषता है। जानते हैं कि पियाजे ने अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में चार अवस्था बताए थे, समझे समझे। इंद्रिय गामक अवस्था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, फिर उसके बाद बताया था मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, फिर अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। तो ये जो जो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होता है उसका यह विशेषता है कि जीववाद तथा आत्मकेंद्रितता पियाजे की, ये सब मतलब सब क्वेश्चन आपको हम करा देंगे, समझे। इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा था कि अमूर्त चिंतन किस अवस्था में होता है, तो आपका चौथा जो अवस्था होता है उसमें होता है। तो ये सब जितना भी है क्वेश्चन, ये आपका वी वी आई क्वेश्चन है और जितना भी एक्स्ट्रा मतलब जो पूछा हुआ एग्जाम में वो सब हम करवा देंगे। फिर अगले का इसमें क्वेश्चन दिए हुए हैं कि सृजनात्मक व्यक्ति की दो विशेषताएं लिखिए, या ये भी तो क्वेश्चन पूछ सकता है, सेम ही है कि सृजनात्मक बालक की पहचान बताइए, मतलब विशेषता पहचान वही है, तो ये आप कर लीजिएगा। इंग्लिश भी लिखा हुआ है। फिर आपका अगला है कि सामाजिकरण से आप क्या समझते हैं, तो आप लिख दीजिएगा कि इसका डिफिनीशन आप लिख दीजिए सिंपल में कि जब बच्चा जैविक से जब सामाजिक प्राणी के रूप में बदल जाता है उसे सामाजिकरण कहते हैं। मतलब सिंपल लिखिए कि दो नंबर आपको देखें एग्जाम में चेक करें तो आराम से दे दे। फिर आपका है कि शिक्षा में व्यक्तित्व का महत्व बताए कि क्या पर्सनालिटी का क्या महत्व है। फिर आपका अगला है कि डिस्लेक्सिया से, डिस्लेक्सिया डैश से मतलब, मतलब क्या होता है, तो इसमें पढ़ने से आप बच्चा नहीं पढ़ पाता है, जो आप तारे ज़मीन पर फिल्म देखे होंगे उसमें बच्चा देखिएगा अच्छा से नहीं पढ़ पाता है, नहीं बोल पाता है, ये सब है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि वृद्धि एवं विकास के दो प्रमुख निर्धारक कौन कौन है, समझे। फिर अगला आपका है लास्ट है, मतलब बारहवां क्वेश्चन है कि बुद्धि लब्धि का एक सूत्र लिखिए, मतलब जो आईक्यू का जो सूत्र होता है, माने आप जानते हैं मतलब मानसिक आयु बताओ वास्तविक आयु गुना हंड्रेड होता है। तो ये सब मतलब आपका बारह क्वेश्चन रहेगा और बारह में से आपका आठ का जवाब देना है, मतलब एक नंबर का आपको एक नंबर क्वेश्चन का जवाब अनिवार्य रूप से देना है, उसको छोड़ना नहीं है, समझे। तो ये आपका हो गया। और इसमें हम बताए हैं, पहले ही बता दें कि जितना भी V V I question मतलब जितना दो हज़ार सोलह से बीस तक पूछा हुआ है, बारह पचास साठ मतलब बारह बारह को पूछा होगा ना सब अथी में, तो बारह पचास साठ साठों करा देंगे, वही आपका आएगा अगले का वीडियो, मतलब मान लीजिए वही आपका होगा। तो ये अब देखते हैं। अब देखिए एक और चीज़ आप बताते हैं, देखिए अब यूनिट आपका चार पढ़ना है जिसमें आठ क्वेश्चन आएगा, प्रत्येक यूनिट से एक का जवाब देना है। लेकिन दो हज़ार बीस में यूनिट नहीं दिया था, बोला था किसी को आप जवाब दे सकते हैं, लेकिन अब सोलह सत्रह अठारह उन्नीस ये सब में यूनिट दिया था, यूनिट भी देगा तो प्रत्येक यूनिट से एक एक का जवाब वहाँ पर लिखा रहता है, समझे। तो वहाँ पढ़ लीजिएगा निर्देश क्या है, नहीं दिया होगा तो और अच्छा है, कोई इसी का जवाब दे सकते हैं। तो देखिए याद रखिएगा जो यूनिट वन है उसमें आपका फिक्स क्वेश्चन एक रहेगा कोहलबर्ग, एरिक्सन और पियाजे में से, समझे, किसमें से, कोहलबर्ग, एरिक्सन और पियाजे। तो याद रखिएगा दो हज़ार बीस में आपका पियाजे पूछा हुआ था। देखिए पियाजे जब पूछ दिया हुआ है तो आपका ये दोनों एकदम फिक्स है कि ये दोनों में से एक आएगा, लेकिन ज़्यादा चांस किसका है तो आपका एरिक्सन का आना है कि एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत की वर्णन करे, और या मतलब ये कम चांस है, लेकिन ये भी आ सकता है कि पियाजे पूछा तो, तो आएगा नहीं, तो कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत का वर्णन करें। इसका भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जाइएगा Childhood and Growing up के प्लेलिस्ट में वहाँ सबका वीडियो आपको मिल जाएगा, समझे। तो याद आप एरिक्सन पढ़ लीजिएगा, एरिक्सन आपको आएगा ही आएगा। तो इंग्लिश में लिखा है describe the Erikson psycho social theory, या कोहलबर्ग का जो है कि describe Kohlberg theory of moral development. तो ये इसमें से कोई एक क्वेश्चन आपका रहेगा ही रहेगा, समझे। यूनिट दो, यूनिट वन में दो क्वेश्चन रहेगा, एक आपका एरिक्सन या कोई मतलब सिद्धांत से रहता है, एक बाल्यावस्था से आपका क्वेश्चन आएगा। तो आप में से आपका ये दोनों में से कोई एक क्वेश्चन रहेगा, एरिक्सन या कोहलबर्ग में से। तो ये आप समझ गए। आइए अब दूसरा तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि बाल्यावस्था वाला भी एक क्वेश्चन फिक्स रहता है यूनिट वन में कि बाल्यकाल जीवन का अनोखा काल है, इस कथन का स्पष्टीकरण कीजिए और इस काल की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। इसका वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कि किसकी क्या विशेषता है, बाल्यावस्था को अनोखा काल क्यों कहते हैं, तो वहाँ जाइएगा तो इसका भी वीडियो आपको मिल जाएगा, समझे। इंग्लिश में लिखा है कि childhood the unique period of life, explain the statement and the describe the chief feature of the period, मतलब इस काल की क्या क्या विशेषता है, समझे। इसका भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो आपका यूनिट टू में, सॉरी यूनिट वन में आपका एक थ्योरी रहेगा एरिक्सन या पियाजे में, सॉरी एरिक्सन या कोहलबर्ग में से एक कोई रहेगा, और दूसरा क्वेश्चन क्या रहेगा कि बाल्य, बाल्यावस्था से एक रिलेटेड क्वेश्चन रहेगा, समझे। तो आप प्लेलिस्ट में जाइएगा, बाल्यावस्था रिलेटेड एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। आइए यूनिट टू में देखते हैं। यूनिट टू में आपका फिक्स क्वेश्चन आपका किशोरावस्था से क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, मतलब दो क्वेश्चन आपका किशोरावस्था से रहेगा, जिसमें से आपको एक का जवाब देना है। तो क्वेश्चन आएगा कि किशोरावस्था बड़े संघर्ष तथा तनाव, तूफान तथा विरोध की अवस्था है, इस कथन की चर्चा की जाता है, इस काल की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, समझे। तो इसका ही वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा कि adolescence is a period of great stress and strain, storm and strike, discuss the statement and the describe the chief feature of this period. में इस काल की क्या क्या विशेषता है। तो आपका मतलब यूनिट टू में फिक्स है, किशोरावस्था से क्वेश्चन रहता ही रहता है, समझे। आइए अगले का देखते हैं। पांचवा नंबर क्वेश्चन है कि किशोरावस्था के बालकों के सामने, सॉरी किशोरावस्था के बालकों की समस्याओं के निराकरण में अध्यापक एवं परिवार की भूमिका का वर्णन करें। इसका भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। पता यूनिट टू आपका किशोरावस्था से रिलेटेड नहीं रहता है, समझे। तो describe the role of teacher and family in dealing with adolescence problem, मतलब क्या क्या उसकी दिक्कत है, कैसे निराकरण करेंगे। फिर आपका यूनिट थ्री मतलब समाजीकरण से इसमें क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, समझे। तो आइए देखते हैं, पहला इसमें क्वेश्चन दिया छठा नंबर, प्रत्येक यूनिट में दो दो क्वेश्चन रहेगा, समझे। छठा नंबर क्वेश्चन है कि असमानता से आप क्या समझते हैं, विशेष रूप से बिहार में असमानता के कारणों की चर्चा करें। मतलब क्या क्या इन जो इन जो इन इक्वालिटी होता है उससे आप क्या समझते हैं, बिहार के मतलब असमानता के कारणों की चर्चा कीजिए। फिर आपका अगला क्वेश्चन दिए हैं कि इंग्लिश में लिखा है कि what do you mean by inequality, discuss the reason of inequality with special focus on Bihar. फिर आपका सातवां नंबर क्वेश्चन है कि समाजीकरण को परिभाषित करें, समाजीकरण की प्रक्रिया में परिवार, समुदाय तथा विद्यालय की भूमिका का वर्णन करें। यानी define socialization, describe the process of socialization in context of family, community and school. तो ये आपका समाजीकरण से पढ़ लीजिएगा एकदम, मतलब आता ही है समाजीकरण तो आएगा ही आएगा क्वेश्चन। देखिए इसमें हम तीन क्वेश्चन दिए हैं, दो आएगा लेकिन एक आपको एक्स्ट्रा मतलब पढ़ लीजिएगा, एक पढ़ लीजिएगा समानता क्या है, दूसरा पढ़ लीजिएगा समाजीकरण, और तीसरा पढ़ लीजिएगा आप कि बिहार के संदर्भ में बालिकाओं की शिक्षा में आने वाली समस्या क्या है, या इसी क्वेश्चन को ऐसे भी पूछ सकता है कि विद्यालय में बालिकाओं को किस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, मतलब शिक्षा विद्यालय में जाकर बालिकाएं लेगी तो वही करा है कि बिहार के संदर्भ में बालिकाओं की शिक्षा में आने वाली समस्या, या क्वेश्चन ऐसे ही पूछ दे कि विद्यालय में महिला सॉरी बालिकाओं को किस प्रकार की समस्या का सामना पड़ता है, यानी टॉयलेट की व्यवस्था नहीं, मतलब बहुत तरह की समस्या है, समझे। तो ये चीज़ आप लिख सकते हो। वही क्वेश्चन है, इंग्लिश भी पढ़ देते हैं, explain the problem faced by girl in education with special reference to reference to Bihar, समझे। तो आपका यूनिट थ्री भी हो गया। आइए यूनिट फोर देखते हैं। यूनिट फोर में आपका क्वेश्चन है कि धीमी गति से सीखने वाले, इसमें व्यक्तिगत विभिन्नता बोले हैं कि धीमी गति से सीखने वाले सीखने वाले को आप कैसे पहचानेंगे, एक शिक्षक के रूप में आप उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति कैसे करेंगे। देखिए कहने का मतलब हुआ कि जो धीमी गति से जो, देखिए एक और यूनिट थ्री में एक और चीज़ पढ़ लीजिएगा। देखिए और यूनिवर्सिटी में यूनिट पाँच तक पढ़ना है, लेकिन यूनिट थ्री में ही यूनिट पाँच का आपका जो क्या पहचान निर्माण है उसको दे दिया, तो थोड़ा आप वीडियो मिल जाएगा आपका पहचान निर्माण का, वहाँ जाके आप वीडियो देख लीजिए, मतलब पूछ सकता है। देखें आपका सिलेबस में पहचान आइडेंटिटी फॉर्मेशन था जो कोर्स यूनिट थ्री में दिया हुआ था, तो एक वीडियो आप देख लीजिए, थोड़ा देख लीजिएगा जिससे आप लिख सकते हैं। तो यूनिट थ्री में आप मतलब थोड़ा पहचान निर्माण, अध्येता का पहचान निर्माण जो आइडेंटिटी फॉर्मेशन होता है उसको थोड़ा देख लीजिएगा, समझे। एक वीडियो उसको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, क्योंकि आपकी यूनिवर्सिटी में जो Aryabhatt university उसमें चार ही मतलब यूनिट पढ़ना है, लेकिन और बिहार का अदर यूनिवर्सिटी है, मिथिला हुआ, बिहार हुआ, कोई जेपी हुआ, सब में पाँच पाँच यूनिट पढ़ना है। पाँचवा यूनिट मतलब क्या कि आपका आइडेंटिटी फॉर्मेशन है जो आपको नहीं है पाँचवा यूनिट, तो यूनिट थ्री में ही उसको क्या किया है, इंक्लूड कर दिया, तो उसको थोड़ा देख लीजिएगा यूनिट थ्री में आइडेंटिटी फॉर्मेशन जो आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगा, समझे, Childhood and Growing वाला। तो ये चीज़ बताना। आइए अब यूनिट फोर देखते हैं। देखिए यूनिट फोर में आपका धीमी गति वाला रहेगा ही, मतलब स्लो लर्नर से क्या समझते हैं, डिस्लेक्सिया भी रहे, समझे। तो वही बात है कि धीमी गति से सीखने वाले को आप कैसे पहचानेंगे, एक शिक्षक के रूप में आप उनकी आवश्यकता की पूर्ति कैसे करेंगे। या डिस्लेक्सिया रहे मतलब पढ़ने में, ये सब वही चीज़ है कि how will you identify slow learner as a teacher, how will your cater their need, मतलब कैसे उसकी अथी को आवश्यकता को पूर्ति करेंगे। तो डिस्लेक्सिया रहे, ये सब कुछ रहे, तो वही चीज़ है कि धीमी गति सीखने वाले से आप कैसे पहचानेंगे। फिर अगले क्या क्वेश्चन इसमें दिए हैं कि बौद्धिक प्रतिभा क्या है, बौद्धिक प्रतिभा को कैसे समझ किया जाता है, जो जो इंटेलेक्चुअल गिफ्ट गिफ्टनेस होता है तो वह क्या होता है और इसको कैसे आप बढ़ा सकते हैं। तो बौद्धिक प्रतिभा ही पढ़ लीजिएगा, फिर आप धीमी गति सीखने वाले पढ़ लीजिएगा, और लास्ट आप पढ़ लीजिएगा कि व्यक्तित्व क्या है। देखिए व्यक्तित्व क्या है, ये भी क्वेश्चन आया रहे, या आपका व्यक्तित्व वंशानुक्रम या वातावरण का परिणाम है। देखिए इसका वीडियो सेकेंड ईयर में हम देखेंगे, सेकेंड ईयर के जाइएगा प्लेलिस्ट में असेसमेंट फॉर लर्निंग, वहाँ पर व्यक्तित्व का वीडियो, आप पर्सनैलिटी का आपका वीडियो मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, समझे। तो ये आपका हो गया। अब बहुत जल्दी आपका course two three four five six seven जो मेथड है आपका वो सबका करवा देंगे, तो आपका मतलब Aryabhatt university वाले के पूरा हो जाएगा। और सेकेंड ईयर का भी होगा ये, मतलब इसका तो हम करवा देंगे। तो फर्स्ट ईयर का आज इतना ही, हम बहुत जल्दी आपका सेकेंड मतलब पेपर टू है उसका लेंगे। तो थैंक यू.